हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है इस बहुत बहुत ही खास वीडियो में। और हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, Lev Vygotsky से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल आज तक पूछे गए हैं या पूछे जाने की संभावनाएं हैं बच्चों, इन सभी सवालों को हम एक वीडियो में एम सी क्यू मतलब एक मॉक टेस्ट के रूप में देख लेते हैं। जितने भी सवाल पूछे गए हैं फटाफट से इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। रिवीजन हो जाएगा, कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा और एग्जाम्स की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। ओके, और जो बीच में कॉन्सेप्ट आता जाएगा उसको हम यहाँ पे डिस्कस भी करते चलेंगे। लेकिन फिलहाल हम आ जाते हैं कहाँ पे, Lev Vygotsky के इस आसान से सवाल पे। तो इस सवाल को अगर आप ज़रा नोटिस करेंगे, देखेंगे कि सवाल आपसे क्या कह रहा है। कह रहा है दोस्तों कि Lev Vygotsky के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है, मतलब कॉग्निटिव डेवलपमेंट कैसे होता है एक बच्चे का, संतुलन के द्वारा, बैलेंसिंग के द्वारा, सामाजिक अन्योन्य क्रिया, इंग्लिश में इसको सोशल इंटरेक्शंस कहते हैं, या मानसिक प्रारूपों का समायोजन और उद्दीपन अनुक्रिया युग्म। तो किसके द्वारा होता है दोस्तों? इससे पहले कि हम आंसर की बात करें, Lev Vygotsky ने एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिया था, उसको ज़रा समझना जरूरी है। Lev Vygotsky ने माना था सामाजिक, सांस्कृतिक और भाषा, एल सी एस। जी हाँ, Lev Vygotsky ने बड़े ही कठोर शब्दों में कहा था कि एक बच्चे का विकास किस बात पर डिपेंड करता है, उसकी भाषा, उसकी लैंग्वेज, उसका कल्चर और उसके सोशल इंटरेक्शंस पर डिपेंड करता है। Lev Vygotsky ने इन तीन चीज़ों को बड़ा जोर दिया था। और Lev Vygotsky ने कहा था, इस जरा पॉइंट को ज़रा ध्यान से देखिए कि बच्चे का सामाजिक अंतःक्रिया के द्वारा ही सीखते हैं, बच्चे सोशल इंटरेक्शंस के द्वारा ही सीखते हैं। तो समझ में आ गया। ती, तीन चीज़ें हमें याद रखना है दोस्तों, तीन चीज़ें हमें याद रखना है दोस्तों, लैंग्वेज, कल्चर और और सोशल, समाज, भाषा, संस्कृति और समाज। इन तीन चीज़ों पे बड़ा जोर दिया था Lev Vygotsky ने। अब इस सवाल को फिर से पढ़ेंगे कि Lev Vygotsky के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है। तो क्या होगा, भाषा या फिर संयोज, सामाजिक अन्योन्य क्रिया, सोशल इंटरेक्शन। तो सोशल इंटरेक्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला सवाल देखिए। अगला सवाल, जितने भी इस तरीके के सवाल है ना, मैं एक तरफ लेके आया हूँ, मतलब एक साथ रख दिया मैंने, ताकि आपको समझने में और क्लियर हो जाए आसानी से। और इस देखिए क्वेश्चंस को बस बदलेगा, ठीक है, क्वेश्चंस को किसी तरीके से पूछेगा। आपको ये याद रखना है कि Lev Vygotsky ने तीन चीज़ों पे बड़ा बल दिया था, लैंग्वेज, सोशल और कल्चर, भाषा, समाज और संस्कृति, इन पे बड़ा बल दिया था। अगला सवाल देखिए कि Lev Vygotsky क्या कहते हैं। Lev Vygotsky कहते हैं बच्चों, ओके, डैश के अनुसार बच्चे के चिंतन के बारे में सामाजिक प्रक्रिया व तथा सांस्कृतिक संदर्भ को प्रभावित प्रभाव को समझना आवश्यक है। किसके अनुसार, किसने कहा था कि सामाजिक प्रक्रिया और सांस्कृतिक संदर्भ को समझना आवश्यक है? जीन पियाजे, Lev Vygotsky, Jean पियाजे, Lev Vygotsky, Albert Bandura, Lawrence Kohlberg. तो समाज और संस्कृति को समझने के बारे में किसने कहा था दोस्तों? अगर यहाँ पे भाषा देता तब भी हम इन्हीं के साथ जाते। आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, Lev Vygotsky के द्वारा। ओके, अगला सवाल देखते हैं। समझ में आ रहा है? इसी तरीके से सवाल पूछेगा, क्वेश्चन बदल सकता है लेकिन आप अडिग रहिएगा, आप अपने कॉन्सेप्ट के साथ वेरी क्लियर रहिएगा। अगला सवाल देखिए, पियाजे के विकास को नियंत्रित करने वाले जैविक कारकों को महत्व दिया। देखो जीन पियाजे ने कहा था हेरिडिटी, आपकी हेरिडिटी, जैविक क्रियाएं, आपकी मैच्योरिटी, ये डिपेंड करती है आपके विकास में। जबकि वाइगोत्स्की ने इसको महत्व का कारण बताया। किसने बताया? वाइगोत्स्की ने किसे बताया था कि इसकी वजह से बच्चे का विकास होता है? किसकी वजह से? चिंतन प्रक्रिया, सामाजिक संपर्क, भौतिक या पर। अभी मैंने बताया था बाबू, अभी मैंने क्या बताया था कि आप लेव वाइगोत्स्की ने किसे माना था विकास का महत्व किसे दिया था विकास के लिए? तो भाई सामाजिक संपर्क, सोशल इंटरेक्शंस, भाषा, संस्कृति और समाज, लेव वाइगोत्स्की के ये हैं तीनों राज। तो ये हैं लेव वाइगोत्स्की के राज, भाषा, संस्कृति और समाज। चलिए अगला सवाल देखिए, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार आधारभूत मानसिक क्षमताओं के मुख्य रूप से किसके द्वारा संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में बदला जा सकता है? फिर से वही सवाल है बाबू, संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में उच्चतर संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में किसके द्वारा बदला जा सकता है? बात जब लेव वाइगोत्स्की की होगी तो ये दोस्तों सामाजिक पारस्परिक क्रियाएं, आप देख रहे हो सामाजिक पारस्परिक क्रियाएं। सवाल वही है दोस्तों, बस इनके अल्फाज बदल जाते हैं, उत्तर वही रहेगा, बस जज्बात बदल जाते हैं। मतलब सामाजिक सिद्धांत, सामाजिक, सांस्कृतिक और भाषा, मतलब लेव वाइगोत्स्की। फटाक से पहला ही आंसर हो जाएगा। उद्दीपन अनुक्रिया तो नहीं होगा, उद्दीपन अनुक्रिया नहीं होगा और अनुकूलन नहीं होगा। पुरस्कार एवं दंड तो किसी की लेव वाइगोत्स्की ने भी नहीं करी थी और जीन पियाजे भी नहीं करी थी। तो जब भी लेव वाइगोत्स्की की बात आए, तीन चीजें हमें याद रखना है, क्या? भाषा, समाज और संस्कृति। ओके, चलिए लेव वाइगोत्स्की के तीन आकृति, भाषा, समाज और संस्कृति, इस तरीके से याद रखिए। लेव वाइगोत्स्की की सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के अनुसार, अब देखिए फिर से क्या है, संस्कृति और भाषा संज्ञानात्मक विकास को महत्वपूर्ण, बात तो सही कह रहा है, बात देखिए क्या कह रहा है, संस्कृति और और भाषा आ गया, संस्कृति और भाषा क्या करते हैं, विकास की महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, पॉजिटिव है, कोई नेगेटिव नहीं है, तो यही मार दीजिए, कोई समस्या नहीं, यही आपका क्या हो जाएगा, सही विकल्प हो जाएगा। भाषा, समाज, संस्कृति, लेव वाइगोत्स्की की तीन आकृति। बच्चे अलग क्षेत्र में चिंतन करके पर कुछ नहीं लेते, गलत जवाब। निम्न में आयु अमूर्त, निम्न यदि निम्न आयु पर अमूर्त सामग्री का, निम्न आयु पर छोटे बच्चों को अमूर्त चीजें, परिकल्पनात्मक चीजें दे दी जाए तो वो अमूर्त तरीके से चिंतन करेगा, जो कि बिल्कुल क्या है, सरासर गलत है। स्वनिर्देशन वाक सहयोग निम्न स्तर है। पहला दोस्तों, पहला आपका क्या है, पहला सही हो जाएगा। भाषा और संस्कृति और समाज, ये क्या है, विकास की महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, लेकिन यहाँ पे दो ही चीज को मेंशन किया गया है। समझ में आ रही बात? अब आइए एक पॉइंट हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया कि लेव वाइगोत्स्की ने किस पे फोकस किया था, भाषा, समाज और संस्कृति। ओके, वाइगोत्स्की ने डैश डैश और डैश को केंद्रित केंद्रित है किसके, भाषा, बुद्धि, पर्यावरण, भाषा, संस्कृति और ज्ञान। ज्ञान बात वही है, ज्ञान का मतलब आपकी ज्ञान की बात, ये ज्ञान तो सब मानेंगे ना भाई, ज्ञान सीखेंगे तो उन्हें ज्ञान ही मिलेगा। स्कीमा के बारे में जीन पियाजे ने कहा था, स्कीमा के बारे में जीन पियाजे ने कहा था, लेव वाइगोत्स्की ने नहीं कहा था, ठीक है। अगर केवल यहाँ स्कीमा नहीं होता, यहाँ समाज कह देता तो हम इसको मान लेते। स्कीमा के बारे में किसने कहा था, स्कीमा के बारे में जीन पियाजे ने कहा था। उपरोक्त सभी होगा नहीं। तो आपको जो सबसे सटीक आंसर यहाँ पे दिखाई दे रहा है बच्चों, वो ऑप्शन नंबर क्या होगा बताइए। ऑप्शन नंबर बिल्कुल यहाँ पे दो सही हो जाएगा। भाषा भी है, संस्कृति भी है, और यहाँ पे समाज नहीं ज्ञान कह दिया इन्हें, कोई बात नहीं। चलिए ये हमारा सबसे सटीक आंसर लग रहा है। अगला सवाल देखते हैं। इस तरीके से एम सी क्यू करेंगे, समझ में आ जाएगा। अब आइए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास एवं अधिगम के बारे में लेव वाइगोत्स्की के दृष्टिकोण का सही वर्णन करता है? क्या करता है? दोनों का संबंध अनुक्रमिक है, मतलब कोई क्रम में नहीं होता। किसका? आ, विकास और अधिगम, अधिगम और विकास कोई कोई क्रम नहीं होता है, लेव वाइगोत्स्की ने माना है। दोनों का समय संबंध निश्चल निश्चल है। अधिगम अक्सर विकास से अग्रिम होता है। यहाँ पे दो पॉइंट है, इसको भी जरा समझ लीजिए, कई बार यहाँ से सवाल पूछा है। अधिगम जो है हमारा जो सीखना है वो विकास से आगे होता है, मतलब हम पहले सीखेंगे तब हमारा विकास होगा, ठीक है। दूसरा कह रहा है विकास अग्रसर अक्सर अधिगम के अग्रिम होता है, मतलब पहले हमारा विकास होगा फिर हम सीखेंगे। तो वाइगोत्स्की ने क्या माना था, पहले हमारा पहले हम सीखेंगे उसके बाद हमारा विकास होगा। जैसे जैसे सीखते जाएंगे वैसे वैसे डेवलप होते जाएंगे। तो ये हमारा तीसरा सवाल बिल्कुल तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, क्या कि भाषा अधिगम जो है विकास से अक्सर अग्रिम होता है। समझ में आ गई बच्चों, बहुत अच्छा। अगला सवाल देख लेते हैं। इस तरीके से हम सीख क्यों करेंगे, मजा आ जाएगा। चलिए, वाइगोत्स्की के अनुसार निम्न में से किसके लिए समीपस्थ विकास क्षेत्र का इस्तेमाल करना चाहिए? अब यहाँ पे एक नया पॉइंट आया, क्या है? समीपस्थ विकास का क्षेत्र। इससे क्या होता है इसको जरा समझ लेंगे तो फिर हम आगे बढ़ेंगे। समीपस्थ विकास का क्षेत्र क्या होता है? तो वाइगोत्स्की ने कहा था तीन चीजें। पहला है इस स्काफोल्डिंग, जिसे हम कहते हैं पाल ढांचा या महत्व। दूसरा है संभावित विकास का क्षेत्र जेड पी डी, और तीसरा है दोस्तों more knowledgeable than others M K O. ये सारी चीजें क्या होती हैं इसको जरा समझिए। पहला है समीपस्थ नजदीकी या संभावित विकास का क्षेत्र। इसका क्या मतलब होता है? देखिए, एक ऐसा समय आता है जब बच्चा अपनी लाख कोशिशों के बाद भी वो चीज़ें नहीं सीख पाता। एग्जाम्पल मान लीजिए कोई बच्चा मैथ का प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, या जीवन की प्रक्रियाओं में भी कोई बच्चा साइकिल चलाना सीख रहा है, या बच्चा कोई पेड़ पे चढ़ना सीख रहा है, या बच्चा कुछ कर रहा है, कुश्ती सीख रहा है। तो एक ऐसा क्षेत्र आता है कि जब बच्चा उस पॉइंट से आगे नहीं बढ़ पाता, तो एक ऐसा व्यक्ति जो मोर नॉलेजेबल अदर, जो उससे ज़्यादा जानकार है, वो एक अस्थायी रूप से उसे एक सपोर्ट प्रोवाइड कर देता है, ठीक है, एक थोड़ी सी सहायता कर देता है। अगर कहीं मैथ में फंस रहा होता है तो हम वहाँ थोड़ी हेल्प कर देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर कोई बच्चा पोएम सुना रहा है, श्लोक सुना रहा है, गुरु रे ब्रह्मा गुरु रे विष्णु गुरुदेवो, वो यहाँ पे अटक गया, यहाँ पे बता नहीं पा रहा है। टीचर थोड़ा सा कहेगा गुरुदेवो महेश्वर, तो वो आ जाएगा ओके महेश्वर। तो यहाँ से क्या आपने जो जो पढ़ा, जो उसको बताया, जो आपने हेल्प करी, जो उसको समझाया, वह कहलाता है सहायता, पाड़ या स्काफोल्डिंग। लेकिन जितनी अवधि के लिए आपने उसको समर्थन किया, जितनी जिस एरिया में, जिस क्षेत्र में आपने उसको बताया, वह कहते हैं विकास का संभावित क्षेत्र या समीपस्थ या नज़दीकी विकास का क्षेत्र, जिसे हम जेड पी डी कहते हैं शॉर्ट में। इस चित्र इस इस चित्र के माध्यम से दोस्तों, इस पिक्चर्स के माध्यम से आपको इजीली क्लियर हो जाएगा। एक बच्चा साइकिल चला रहा है और वो गिर रहा है, साइकिल चला रहा है, गिर रहा है, साइकिल चला रहा है, गिर रहा है। आपने उसकी साइकिल पकड़ी और थोड़ी दूर तक उसके साथ चले गए, तो जितनी दूर तक आप उसके साथ साइकिल पकड़ के जा रहे हैं, वह वह एरिया, वह क्षेत्र क्या कहलाएगा? समीपस्थ कहलाएगा, ठीक है, जेड पी डी कहलाएगा। और आपका काम करना स्काफोल्डिंग यानी कि आपका सहयोग कहलाएगा। और जब आप उसको छोड़ देंगे, जब आप उसको छोड़ देंगे फिर वो अपने मन से चलाएगा, तो वहाँ पे समीपस्थ क्षेत्र नहीं हुआ, समीपस्थ क्षेत्र से वो बाहर हो गया, जेड पी डी से बाहर हो गया, और नहीं आप वहाँ पे स्काफोल्डिंग कर रहे हैं, ना उसको आप पाड़ दे रहे हैं, ना उसकी सहायता कर रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि जितनी देर आपने उसकी सहायता करी वो जेड पी डी के अंतर्गत आता है, और जो काम आपने किया वो पाड़ या ढांचा स्काफोल्डिंग के अंतर्गत आता है, और जो व्यक्ति उसकी सपोर्ट कर रहा है वो M K O, more knowledgeable other कहलाता है। यहाँ पे चीज़ें क्लियर हो गई, यहाँ तक बात समझ में आ गई दोस्तों, तो ये सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। क्या था सवाल में कह रहा है कि लेव वाइगोत्स्की अनुसार निम्न में से किसके लिए समीपस्थ क्षेत्र का इस्तेमाल करना चाहिए, किसके लिए करना चाहिए, ठीक है, किसके लिए करना चाहिए। तो क्या बच्चे को जब आप पढ़ा रहे हैं शिक्षण के लिए करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। जब आप पढ़ाएंगे उसकी सपोर्ट करेंगे, जब उसका मूल्यांकन करेंगे तब भी आप करेंगे। अगर आप उसका इंटरव्यू ले रहे हैं, वाइवा ले रहे हैं, अगर वो कहीं फंस रहा है तो आप थोड़े सी स्काफोल्डिंग कर लेंगे ताकि वो देखे, हो सकता है कि थोड़ी सी कभी कभी चीज़ें भूल जाती है, तो आप वहाँ भी करेंगे। केवल शिक्षण की नहीं, केवल मूल्यांकन नहीं, प्रभावी बौद्धिक पहचान। आपका सही विकल्प क्या हो जाएगा बच्चों? शिक्षण और मूल्यांकन दोनों के लिए। समझ आ गया? मैं आशा करता हूँ कि आपको स्काफोल्डिंग, जेड पी डी और एम क्यू समझ में आ गया होगा। अब जैसे जैसे हम सवाल देखेंगे ना, ऐसे ऐसे देखेंगे। अब यहाँ पे आ रहा है कि एक कार्य के दौरान शाइना स्वयं से बात कर रही है, वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक क्या दर्शाता है। कई बार अक्सर ये मेरे साथ होता है कि जब भी हम कोई काम करते हैं ना, हम खुद से बात करते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप कपड़े फोल्ड कर रहे हैं, तो हमने इसको ऐसे किया, इसको ऐसे किया, ऐसे करते हैं। या फिर आप आप कुछ कुछ भी काम, खाना बना रहे हो, ये मैंने नमक डाल दिया, ये मैंने ये कर दिया, ये मैंने ये कर दिया। आप आप कहीं जा रहे हो, अच्छा मैंने यहाँ, तो आप खुद से बात करना, खुद से बात करना कि को लेव वाइगोत्स्की ने क्या कहा था। आत्मकेंद्रिता, देखिए आत्मकेंद्रिता मतलब आप अपने केंद्रिता के बारे में सोचें, केवल अपने बारे में सोचें, अपने डिपेंड रहे। मनोवैज्ञानिक विकार, विकार एक नेगेटिव शब्द है, विकार क्या एक नेगेटिव शब्द है। संज्ञानात्मक अपरिपक्वता, ये भी एक नेगेटिव शब्द है। स्वनियामन इसको कहते हैं बच्चों, इसको क्या कहते हैं? स्वनियामन। इंग्लिश में याद रखिएगा, इसके इंग्लिश में कहते हैं प्राइवेट स्पीच। अब ये कॉन्सेप्ट क्या है इसको भी जरा समझ लीजिए, फिर हम चलेंगे अगले पॉइंट पे।
तो Lev Vygotsky ने भाषा के तीन रूप बताए थे। क्या क्या बताया था? पहला सोशल स्पीच, जिसको हम सामाजिक वॉक कहते हैं, दो से ये दो वर्ष तक होता है, जीरो से दो वर्ष तक Lev Vygotsky ने माना है सोशल स्पीच, जब बच्चा है वो कुछ कर करके भाषा को सुनता है, समाज से सीखता है। प्राइवेट स्पीच को निज वाक या फिर स्वनियामन वाक, जिसमें तीन वर्ष के बच्चे, तीन से सात वर्ष के बच्चे खुद बोलकर खुद से बात करते हैं। तो जब खुद बोलकर खुद से बात किया जाता है तो प्राइवेट स्पीच, निज वाक या स्वनियामन कहते हैं वाइगोत्स्की के अनुसार। और जब बच्चा खुद के खुद तो बोल रहा है लेकिन मन मन ही सोच रहा है, मतलब वो उसकी आवाज़ नहीं आ रही, वो अंदर ही सोच रहा है, तो उसको कहते हैं मौन आंतरिक वाक, यानी कि उसको मन का मन में बात करना कहते हैं। और ये सात साल की उम्र में होता है, सात से अधिक उम्र में, जिसको साइलेंट इनर स्पीच कहते हैं। तो यहाँ पे तीन पॉइंट है बच्चों, सोशल स्पीच, सोशल स्पीच पहला है, दूसरा है प्राइवेट स्पीच, तीसरा है सो साइलेंट इनर स्पीच। हिंदी में सामाजिक वॉक, इंग्लिश में निज वाक, आ, हिंदी में दूसरा निज वाक है या फिर स्वनियामन वाक, और मौन आंतरिक वाक जो कि सात साल की उम्र में होता है। ये तीन भाषा के बारे में स्वनियामन हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, एक विशिष्ट संप्रदाय को पढ़ाने में हेतु अध्यापक बच्चों को आधा हल किया आधा हल किया हुआ उदाहरण देता है। Lev Vygotsky के अनुसार अध्यापिका किस रणनीति का इस्तेमाल कर रही है? आधा हल किया, कोई टफ सवाल है तो उसने क्या किया, थोड़ा सा हल करके बच्चे को दे दिया, उसके बाद कहा आप सॉल्व करो। वही बात है ना, कोई बच्चा साइकिल चला रहा है तो आधी दूर वो पकड़ के लेके जा रही है, तो इसको क्या कहेंगे? मैंने अभी बताया स्काफोल्डिंग या पाड़ या ढांचा या सहायता कहेंगे। कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। इसका सीधा सा आंसर क्या हो जाएगा भाई बताइए? कोई समस्या बाबू? कोई समस्या नहीं। चलिए अगला सवाल देखिए, Lev Vygotsky के सिद्धांत मुख्यतः किसकी व्याख्या करता है? Lev Vygotsky सर किसकी व्याख्या करता है? सामाजिक सांस्कृतिक विकास, अनुवांशिकता का विकास नहीं करता है भाई। संज्ञानात्मक विकास का सांस्कृतिक उपकरणों का योगदान, संज्ञानात्मक विकास में सांस्कृतिक उपकरणों का योगदान कि बच्चे का अगर संज्ञानात्मक विकास करेंगे तो समाज और संस्कृति और भाषा कैसे महत्वपूर्ण है, इसी चीज़ के बारे में कहता है। समा जीव परिस्थिति मॉडल का नहीं करता, अभिप्रेरणा ये भी नहीं करता, तो आपका सही विकल्प क्या आ जाएगा? दूसरा, बिल्कुल सही। चलिए बच्चों, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि समझ में आ रहा होगा। बहुत बड़े बड़े विद्वान हैं यूट्यूब पे, मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं खुद उनसे सीखता हूँ और उनकी सीखी हुई बातों को मैं अपने शब्दों में कोशिश करता हूँ बताऊँ। इससे आपका भी फ़ायदा होगा कि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, खुद मेरी भी प्रैक्टिस हो जाती है, ठीक है। तो इसीलिए अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल से जुड़ के थोड़ा सपोर्ट करिए। कुछ आप हमें सिखाइए, कुछ हम आपको सिखाएंगे, ये ज़िंदगी क्या है, ऐसे ही जीते जाएंगे। चलिए, बालक एक बालिका की निज भाषा संज्ञानात्मक विकास महत्वपूर्ण है क्योंकि वह स्वचिंतन को निर्देशित नियंत्रित करता है। किसके समर्थक है? Lev Vygotsky. ले Lev Vygotsky ने कहा था कि बच्चे क्या करते हैं, खुद से बात करते हैं, निज वॉक करते हैं, स्वनियामन करते हैं, प्राइवेट स्पीच कहते हैं, प्राइवेट। तो ये किसने कहा था बच्चों? नोम चॉम्स्की, जीन पियाजे, जेरोम ब्रूनर या Lev Vygotsky? चलिए, Lev Vygotsky ने कहा था, बहुत सही।
अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। अब आपका अगला सवाल है, वाइगोत्स्की ने प्रस्ताव दिया था कि बालक विकास का क्या है भाई, बाल विकास का एक सांस्कृतिक अनुवांशिक घटकों, देखिए अनुवांशिकता के बारे में जीन पियाजे ने कहा था, वाइगोत्स्की ने नहीं कहा था। तो जब भी वाइगोत्स्की से संबंधित अनुवांशिकता आए आप उसको कट कर दीजिएगा। ठीक वैसे ही जैसे कि जे जीन पियाजे ने भाषा को कम महत्व दिया था, ठीक है, तो वाइगोत्स्की ने अनुवांशिकता के बारे में बात नहीं करी थी, उन्होंने कम महत्वपूर्ण दिया था। सामाजिक अंतःक्रिया को बाल विकास क्या है, सामाजिक अंतःक्रिया का उत्पाद है, the product of social interactions. अभी हमने पढ़ा था प्रोडक्ट ऑफ सोशल इंटरेक्शंस। अगर यहाँ सामाजिक कह देता, भाषा कह देता, तब भी हम मान लेते, यहाँ पे दूसरा विकल्प क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला, औपचारिक शिक्षा का उत्पाद, आत्मसात व आवास का उत्पाद नहीं, क्या है, सामाजिक अंतःक्रिया का उत्पाद किसने माना था, लेव वाइगोत्स्की ने माना था। अगला सवाल देख लीजिए। नेक्स्ट कह रहा है भाई, लेव वाइगोत्स्की के विचारों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन भाषा और विचार के बारे में सही है? भाषा और विचार के बारे में सही है, क्या सही है? भाषा और विचार एक दूसरे के विकास कोई प्रभाव नहीं पड़ता। बाबू तो आपने तो लेव वाइगोत्स्की के खिलाफ ही बोल दिया। उन्होंने कहा था कि भाषा और विचार ही है जो बच्चों को क्या करते हैं, सिखाते हैं। मौखिक विचार का सामाजिक अंतःक्रिया के द्वारा सुगम होता है, बात कुछ सही लग रहा है। बच्चों को अधिक मूर्त रूप से चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए भाई, अधिक मूर्त। निज वाक व्यवहार के नियमन में बाधा, बाधा मतलब बच्चा अगर खुद से बात करता है तो उसके विकास में बाधा उत्पन्न करेगी क्या? नहीं करेगी ना। तो इसीलिए आपका सही सही विकल्प क्या हो जाएगा कि मौखिक विचार भाषा क्या भाई, मौखिक विचार भाषा अंतःक्रिया द्वारा सुगम होता है, मतलब सही होता है, आसान होता है। इस तरीके से आप भी एग्जाम्स में करिएगा, बोल बोल के करिएगा, और इतना मत बोल दीजिएगा कि आपका इन्विजिलेटर कहे हो क्या कर रहे हो, कहीं कॉपी में मार रहे हो क्या। <laughs> जोक्स अपार्ट, अरे हंस रे हंस, <laughs> सॉरी। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम क्या है? सामाजिक गतिविधि है, हाँ है, बिल्कुल है। एक व्यक्तिगत गतिविधि है, निष्क्रिय गतिविधि है, अनुबंधित गतिविधि है, नहीं बाबू, क्या है? सोशल एक्टिविटी है। क्या है? सोशल एक्टिविटी है। तब से हम यही पढ़ रहे हैं बाबू, सोशल एक्टिविटी है। अगला सवाल देख लीजिए। जीन पियाजे एवं लेव वाइगोत्स्की जैसे संरचना अधिगम को किस रूप में देखते हैं? कौशलों का अर्जन, प्रतिक्रियाओं का अनुबंधन नहीं, निष्क्रिय नहीं होता, सक्रिय नियोजन का, सक्रिय नियोजन में अर्थ निर्माण की प्रक्रिया, तो बिल्कुल process of meaning making, active engagement. तो एक्टिव एंगेजमेंट हमेशा रखते थे बच्चों, एक्टिव एंगेजमेंट रखते थे कि जो भी बच्चे हैं वो एक्टिव रहें। तो ये आपका विकल्प नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला सवाल, ये ओहो इतनी बड़ी क्वेश्चन, इसमें क्या कह रहा है भाई, देखिए जिगसा पहेली को, जिगसा पहेली एक जो क्यूबिक होता है, जिगसा पहेली को, जिगसा पहेली को पांच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती है, नीला टुकड़ा कहाँ है, मतलब खुद से बात करिए, गाढ़े रंग कहाँ, जूता गाढ़ा, इस प्रकार की वार्ता वाइगोत्स्की। ओहो, खुद से बात करना को अभी मैंने खुद से बात करना को क्या कहा गया था बताइए? खुद से बात करना, जोर से बोलना नहीं, पाल ढांचा की बात नहीं, आत्म, यहाँ पे खुद से बात करना बच्चों बोलो प्राइवेट स्पीच, बोलो ना, बोलो ना क्यों ये क्वेश्चन सारे पूछते हैं। चलो ठीक है, बाद में सिंगर बन जाना अरिजीत सिंह। <laughs> चलो, बच्चों को संकेत देने तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है, बता दीजिए बाबू। साइकिल चला रहा है, आपने पीछे से पकड़ लिया, क्या कहलाएगा, क्या कहलाएगा बताइए? प्रबलन कहलाएगा, अनुबंधन कहलाएगा, मॉडलिंग कहलाएगा, या फिर आप तो हमसे भी फास्ट निकल गए यार, आपने कह दिया कि सर ये पार ढांचा स्काफोल्डिंग कहलाएगा। चलिए बहुत अच्छा। और जो पार ढांचा प्रोवाइड करेगा उसको क्या कहते हैं? M K O, more knowledgeable than others. चलिए, वाइगोत्स्की के सिद्धांत में समीपस्थ विकास का क्षेत्र है, वो वो क्षेत्र जहां तक आप क्या कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। बच्चों के लिए बहुत अधिक कठिन होने के लिए वयस्कों की सहायता, ये देखो यही कहते हैं task too difficult for children but can achieved throughout the adult support. कोई ऐसा कार्य था जो उनके लिए मुश्किल था लेकिन वो किसी वयस्क की सहायता से क्या कर लिए, उनको प्राप्त कर लिए। शिक्षक का हस्तक्षेप सीखने में बाधित है। अच्छा, टीचर जितना इन्वॉल्व होगा बच्चे उतने कम सीखेंगे? नहीं नहीं। विकास वृद्धि के समीपस्थ क्षेत्र है, सीखना केवल औपचारिक है। अब देखिए ये क्या कह रहा है कि समीपस्थ विकास का क्षेत्र क्या है, वह क्षेत्र है जहां पे बच्चे, पहला सवाल सही हो जाएगा, विकास वृद्धि, विकास वृद्धि का समीपस्थ, यहाँ पे सही हो जाएगा कि बच्चों के लिए कोई कार्य बहुत कठिन है होते हैं लेकिन वयस्कों की सहायता से वो उन्हें क्या कर लेते हैं, प्राप्त करा लेते हैं। यही क्या कहता है, समीपस्थ विकास का क्षेत्र हो जाएगा। चलिए, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई समस्या। अगला सवाल देखिए। ओके, निम्नलिखित में से निर्माणवादी अधिगम, निम्नलिखित में से निर्माणवादी अधिगम स्थिति का हिस्सा बन सकते हैं। Which of the following may be the part of the constructivist learning situation? संज्ञानात्मक प्रशिक्षण, उत्तर लिखना संग अभ्यास, बहु अभिवृत्ति, मल्टीपल मैनिफिकेशन, संज्ञानात्मक प्रशिक्षण। मुझे लगता है ये वाला सवाल सही हो जाएगा। कॉग्निटिव एप्रिशिएशन, तो ये क्या हो जाएगा, ये वाला सवाल बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, एक शिक्षिका जो है अपने विद्यार्थी को इस रूप में मदद करना चाहती हैं कि वह एक स्थिति की अनेक दृष्टिकोण की सराहना कर सके। वह विभिन्न समूहों के एक स्थिति पर वाद विवाद करने के अवसर उपलब्ध कराती हैं। वाइगोत्स्की के परिप्रेक्ष्य के अनुसार शिक्षार्थी दृष्टिकोण अपने स्थिति परिप्रेक्ष्य विकसित करती हैं। यहाँ पे क्या करती हैं, निर्माण करती हैं, अपने तर्क संगत करती हैं या फिर आत्मसात करती हैं। ठीक है, तो निर्माण करती हैं या फिर संक्रियात्मक करेंगे, अपने आत्मसात नहीं होगा, तर्क संगत होगा। तर्क संगत मतलब आप उसको डिबेट करना सिखा रही है ना बाबू, आप उसको क्या कर रही हैं, डिबेट करना सिखा रही हैं। एक अवसर को मतलब एक दृष्टिकोण को कई अवसर से देख सकता है, तो आप उसको क्या कहेंगे, तर्क संगत कहेंगे। कोई समस्या, कोई समस्या नहीं। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। इसी तरीके से आप जब क्वेश्चन पढ़ेंगे मजा आ जाएगा आपको, क्वेश्चन पढ़ते हुए आगे बढ़ते जाए। वाइगोत्स्की के सिद्धांत में विकास में निम्नलिखित कौन सी पहले पहले की उपेक्षा होती है। अच्छा, किसकी उपेक्षा होती है, मतलब निगलेक्ट करते हैं। वाइगोत्स्की किसको ज़्यादा निगलेक्ट कर देते हैं, मतलब उतना इंपॉर्टेंस नहीं देते, कम इंपॉर्टेंस देते हैं। समाज को नहीं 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 देखो समाज को कैसे भाई, समाज तो उनके लिए राज है भाई, समाज को तो बड़ा इंपॉर्टेंट देते हैं। संस्कृति को, हाँ हाँ संस्कृति को भी देते हैं, भाषा को, भाषा को भी देते हैं। तो थोड़ा सा कम महत्व किसको कहते हैं, नेगलेक्ट किसको कर देते हैं दोस्तों, वो अनुवांशिकता को, जैविक को, बायोलॉजिकल को, इन चीज़ों को क्या कर देते हैं, नेगलेक्ट कर देते हैं। पुरस्कार एवं दंड को वो निगलेक्ट कर देते हैं, इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा कम महत्व देते हैं। वाइगोत्स्की किसको महत्व देते हैं, L C S, language culture and social, भाषा संस्कृति और समाज। वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के अनुसार संस्कृति और भाषा विकास का महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, ये सही जवाब हो जाएगा, ये दोबारा पूछा जा रहा है, हमने इसको ऑलरेडी देख चुका देख चुके हैं। ओके ठीक है। अध्यापिका ने ध्यान दिया कि पुष्पा अपने आप किसी एक समस्या का समाधान नहीं कर सकती, फिर वह एक वयस्क या साथी के मार्गदर्शन में उपस्थित कैसे, इस मार्गदर्शन को क्या कहेंगे? खुद से नहीं कर पा रही थी लेकिन कोई सपोर्ट कर दिया उसका दोस्त या फिर कोई उससे बड़ा, तो वह कर लेती है। इसको क्या कहेंगे, इसको क्या कहेंगे भाई? हमने कहा था इसका फोल्डिंग यानी कि सहारा देना, सहारा दे के सॉल्व कराया है किसी ने। चलिए पुष्पा, चलिए वाइगोत्स्की के अनुसार क्या है भाई? वाइगोत्स्की के अनुसार समीपस्थ विकास का क्षेत्र है क्या है? अभी हम शायद इसको देख चुके हैं, राइट। अध्यापक द्वारा दिए गए सहयोग की सीमा निर्धारित करना, बच्चों के स्वतंत्र रूप से किए जाने वाले वाले तथा सहायता के साथ वाले कार्य के बीच अंतर नहीं होता है, ये वाला सवाल गलत। बच्चों को अपना सामर्थ्य प्राप्त करने के लिए उपलब्ध कराए गए सहयोग की मात्रा एवं प्रकृति, बच्चे अपन अपने आप क्या कर सकते हैं इसका आकलन नहीं किया सकते, अध्यापक द्वारा सहयोग की सीमा नहीं, तो ये हो जाएगा बच्चों को अपने सामर्थ्य से प्राप्त करने के लिए उपलब्ध कराए गए सहयोग, थोड़ा सा सहयोग हो जाएगा, ठीक है, ये वाला हमारा सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, अगला क्या कह रहा है कि वाइगोत्स्की अनुसार बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं, मतलब खुद से क्यों बोलते हैं, प्राइवेट स्पीच, निज वाक की बात हो रही है। बच्चे अह केंद्रित होते हैं, बच्चे बच्चे अह केंद्रित होते, बच्चे अपने कार्य को दिशा देने के लिए बोलते हैं, सही बात, बच्चे अपने कार्य को क्या करते हैं, दिशा देने के लिए बोलते हैं। वाइगोत्स्की ने अह केंद्रित की बात, यही जीन पियाजे होता तो अहम केंद्रित मान लेते। बच्चे अपने प्रति वयस्कों के ध्यान नहीं नहीं बच्चे स्वभाव से बहुत बातूनी होते नहीं, ये तो अपने कार्य को दिशा देने की बात करते हैं। अच्छा हम ऐसा करते तो वो दिशा देते, ठीक है, ये वाला सवाल बिल्कुल सही हो जाएगा, यहाँ पे गलती मत कर दीजिएगा ये अहम केंद्रित में। बच्चे खुद से बात क्यों करते हैं, क्योंकि अपने कार्य को दिशा देने के लिए सोचते हैं। अगला सवाल, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं, कहाँ से सीखते हैं? जब उन्हें रेनफोर्समेंट पुनर्बलन दिया जाता है, परिपक्व मैच्योरिटी, जीन पियाजे होते तो परिपक्वता मार देते, अनुकरण नकल करके भी जीन पियाजे ने कहा था कि बच्चे इमिटेट करके सीखते हैं, लेकिन वयस्कों से समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से, ठीक है, तो सामाजिक अंतर्क्रिया की बात हो गई, बड़ों के साथ इंटरेक्ट करके सीखते हैं। लेव वाइगोत्स्की इसके समर्थक है।
वयस्क या समवयस्कों के, मतलब साथी जो होते हैं उनके साथ या समाज के साथ या बड़े लोगों के साथ परस्पर क्रिया से सीखते हैं, ये वाइगोत्स्की मानते थे। ठीक है, तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना बच्चों, सवाल कैसे भी घुमाए आपको क्या करना है, आपको जवाब देना है। दो चार क्वेश्चन और रह गए, फिर उसके बाद इस वीडियो को हम समाप्त करेंगे। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आधारभूत सहायता एक अच्छा उदाहरण है जिसका आशय समस्या समाधान को तब तक सीखना जब तक शिक्षार्थी स्वयं न कर सके। यहाँ इसका फोल्डिंग की बात होगी। समस्या समाधान जल्दी देने के लिए पुरस्कार देना, पुरस्कार देने की बात उन्होंने नहीं कहा था। उसे यह बताना कि वो बार बार प्रयास द्वारा कर सकती है, मतलब बार बार प्रयास अगर थॉर्नडाइक होते हैं तो हम प्रयास एवं त्रुटि के रूप में मान लेते हैं, ठीक है। लेकिन इनके क्या कहते हैं इसको, हाँ, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार देख लेते हैं। उसे आधा समाधान, देखिए उसे आधा समाधान हल दिया उदाहरण उपलब्ध करवाएं। उसे कहना कि जब समस्या का समाधान नहीं करे तब तब तक घर नहीं जाए, नहीं नहीं, हम क्या करेंगे उसको थोड़ा सा सपोर्ट कर देंगे, उसको क्या करेंगे आधा समाधान दे देंगे, उसको स्काफोल्डिंग करके उसको थोड़ा सा सपोर्ट कर देंगे, है उसको थोड़ा सा आधा समाधान हल किया उदाहरण उपलब्ध करवाएं ताकि वो बच्चा क्या कर सके, सीख सके। चलिए उसे यह बताएं कि बार बार प्रयास द्वारा कर सकती है, ये भी ठीक था। देखो ये विकल्प भी ठीक था। जैसे इसमें सवाल में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आधारभूत सहायता एक अच्छा उदाहरण है, तो उसे यह बताना कि वो बार बार प्रयास करे। देखो प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत के अनुसार हम बच्चे को कह सकते हैं कि तुम बार बार प्रयास करो, कोई बात नहीं, यह विकल्प गलत नहीं है क्योंकि इसमें कहीं भी लेव वाइगोत्स्की मेंशन नहीं है, लेकिन एक चीज मेंशन है आधारभूत सहायता। आधारभूत सहायता, तो जब आप बच्चे को ये कहते हैं कि तुम बार बार प्रयास करो तो इसमें कोई सहायता की बात नहीं है कि आप उसको हेल्प कर रहे हैं, इसीलिए ये वाला विकल्प यहाँ पे सही होगा कि उसे आधा समाधान या हल उपलब्ध कराना क्या करे जिससे वो इस सवाल को सर, तो यहाँ पे आपने हेल्प भी करी है और ये वाइगोत्स्की के एक सिद्धांत के अनुसार भी है कि उसे हम पाड़ या स्काफोल्डिंग प्रोवाइड कर सकते हैं, तो इसलिए वो विकल्प सही होगा तीसरा वाला। इसमें देख लेते हैं पियाजे तथा वाइगोत्स्की नीचे रचक अधिगम है, ये तो हमने शायद देख रखा है। जीन पियाजे तथा वाइगोत्स्की के अनुसार एक रचनात्मक कक्षा में अधिगम, एक प्रोग्रेसिव क्लासरूम में क्या होता है, कंस्ट्रक्टिव क्लासरूम में क्या होता है, शिक्षक द्वारा पुनर्बल किया जाता है, शिक्षार्थी द्वारा सृजित किया जाता है कि वो एक सक्रिय भूमिका निभाते हैं, मतलब ये देखा जाता है कि बच्चे एक्टिव रहें। तो भाई जीन पियाजे और वाइगोत्स्की ने बच्चों को एक्टिव रखने की बात करी थी, ये विकल्प सही हो जाएगा। शिक्षक द्वारा लिखवाया जाता है, लिखवाया जाता है शिक्षार्थी निष्क्रिय नहीं, शिक्षार्थी को निष्क्रिय नहीं कर सकते, बच्चों को निष्क्रिय नहीं कर सकते। उद्दीपक अनुक्रिया को जोड़ा जाता है। अगर दोस्तों अगर ये बात होती इसकी स्किनर की होती तो हम मान लेते, या फिर ये पावलोव की होती तो हम मान लेते, लेकिन बात यहाँ पे वाइगोत्स्की और जीन पियाजे, तो वहाँ पे बच्चों को एक्टिव करने की बात करी गई है, तो हम इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सो I think कुछ और क्वेश्चन बच गए हैं, उसके बाद वीडियो को समाप्त करेंगे। मतलब एक मॉक टेस्ट की तरह देखिए, ऐसा नहीं कि आप कुछ सीख रहे हैं, अगर मन नहीं लग रहा रोक कर रखिए, अगला फिर से इस बात देखिए, लेकिन हम एक मॉक टेस्ट की तरह, अगर इस पूरे क्वेश्चन को देख लिया गया तो यकीन मानिए लेव वाइगोत्स्की आपसे नहीं फंसने वाले, लेव वाइगोत्स्की डेफिनेटली आप आराम से कर जाएंगे। और जब ऐसे प्रैक्टिस करेंगे ना तो समय भी कम लगेगा।
Lev Vygotsky के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चे को आकलन निम्नलिखित में से किस विधि को वरीयता देंगे, किसे आप प्रेफरेंस देंगे? तथ्यों पर आधारित प्रश्न प्रश्न, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पे करेंगे, सहयोगी प्रोजेक्ट करेंगे, मानकीकृत परीक्षण पे करेंगे। तो दोस्तों हम किस पे करेंगे? सहयोगी प्रोजेक्ट्स पे करेंगे। किस पे करेंगे? सहयोगी, क्या कहते हैं, कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट। इसके बारे में भी थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, आइए जरा इसको समझ लेते हैं। Lev Vygotsky ने इन इन पांच पॉइंट्स को बड़ा इंपॉर्टेंट माना था। किस किसको? पहला दोस्तों कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट। उन्होंने माना था कि बच्चे को खुद से के बजाय बच्चों के साथ रहने दीजिए, उनको अन्य साथियों के साथ कोलैबोरेटिव, उन्हें सहयोगी प्रोजेक्ट करने दीजिए। दूसरा कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव की भी बात वही है। कोऑपरेटिव मतलब आप सहयोग करिए, उसके साथ कोई सहयोग करिए। कोलैबोरेटिव मतलब कई लोगों को एक साथ, कई बच्चों को एक साथ पढ़ाइए। पीयर ट्यूटरिंग मतलब बच्चे अपने आप को एक दूसरे को सिखाते रहें, जो उनके सहपाठी हैं वो एक दूसरे को सिखाते रहें। तो उन्होंने पीयर ट्यूटरिंग की बात करी थी। दूसरा है असिस्टिव लर्निंग, मतलब ऐसा लर्निंग जिसमें सहायता दी जाए उनको। और दूसरा रेसिप्रोकल टीचिंग, आपके भागीदारी के साथ टीचिंग। तो इन पांच बिंदुओं को बड़ा इंपॉर्टेंट दिया था Lev Vygotsky ने। इसी पे आधारित आपका सवाल था, इसी पे आधारित आपका क्या था सवाल था बच्चों कि आ, आप किसे वरीयता देंगे भाई? आप देंगे यहाँ पे कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट, यानी कि सहयोगी प्रोजेक्ट पे आप उसे वरीयता देंगे। अगला सवाल देख लीजिए। वाइगोत्स्की के अनुसार सीखने को पृथक नहीं किया जा सकता। सीखने को मतलब उसके सीखने को किससे पृथक नहीं कर सकते? समाज से पृथक नहीं कर सकते, भाषा से पृथक नहीं कर सकते, संस्कृति से अलग नहीं कर सकते। पृथक का मतलब अलग करना। तो वाइगोत्स्की के अनुसार सीखने को किससे अलग नहीं कर सकते? अवबोधन एवं अनुवादिक प्रक्रिया, अवधान, उसके सामाजिक संदर्भ से हम नहीं कर सकते, उसके सामाजिक संदर्भ से हम उसको अलग नहीं कर सकते। वाइगोत्स्की ने माना था उसके सामाजिक संदर्भ से हम अलग नहीं कर सकते। पुनर्बलन, रैनफोर्ड, व्यापार में योग्यता प्राप्त, ये हम पहला क्या था, इसके समाज से हम उसको अलग नहीं करते। बच्चे को समाज से अलग कर देंगे तो वो नहीं सीखेगा। Lev Vygotsky इस बात के बड़े ही समर्थक थे। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चा सीखता है, कब सीखता है भाई? अनु पुनर्बलन द्वारा, परिपक्व, अनुकरण या वयस्क समाज, ये ये हमने देख चुका है, सामाजिक इंटरेक्शन से सीखता है, ये हम सवाल देख चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, यह तथ्य कि बच्चे सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक ज्ञान आवश्यक होती है, निम्नलिखित किसके व्यक्ति संबंधित है? वह तथ्य बच्चों के सांस्कृतिक सांस्कृतिक की बात की जा रही है, सांस्कृतिक की बात की जा रही है, तो डेफिनेटली आपका क्या हो जाएगा, Lev Vygotsky हो जाएंगे। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। बहुत अच्छा, सेकंड लास्ट, सेकंड लास्ट दोस्तों लाइक करते जाइएगा, सेकंड लास्ट है, उसके बाद वीडियो समाप्त। निम्नलिखित में से कौन सा वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत पर आधारित है? क्या है भाई? इनसाइट लर्निंग या फिर अनुकरण या फिर पारस्परिक शिक्षण या फिर सांस्कृतिक निरपेक्ष Cultural neutral cognitive development. देखो सांस्कृतिक निरपेक्ष संज्ञानात्मक विकास तो नहीं हो सकता। यहाँ पे देख लेना बाबू, ये ये बहुत ही गजब का सवाल बना था। यहाँ पे अब कहोगे सर सांस्कृतिक तो दिया है तो क्यों नहीं सर, लेकिन आगे क्या कह रहा है, सांस्कृतिक न्यूट्रल कह रहा है। न्यूट्रल का मतलब देखो, सोशल इन्वॉल्वमेंट कह देता, कल्चरल इन्वॉल्वमेंट कह देता, कल्चरल इंटरेक्शंस कह देता हम मान, लेकिन न्यूट्रल कह रहा है, निरपेक्ष कह रहा है। न्यूट्रल का मतलब जब गाड़ी चलाते हैं न्यूट्रल रहते हैं आप, गियर में नहीं रहते, तो समाज में नहीं रहते आप, कल्चरल न्यूट्रल कह रहा है। क्या यह आधारित है? या अभी मैंने आपको एक पॉइंट बताया था रेसिप्रोकल टीचिंग, रेसिप्रोकल टीचिंग, इसीलिए बाबू हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो जब थियरी देखें आप, हर एक पॉइंट बाबू क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है, उसको ज़रा आप ज़रूर ध्यान दिया करिए आप। ये वाला पॉइंट यहाँ पे देखेंगे क्या है भाई, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे रेसिप्रोकल टीचिंग के बारे में Lev Vygotsky ने बात करी थी, इसीलिए एक एक पॉइंट आपका क्या है, रेसिप्रोकल टीचिंग के बारे में आपने बात करी थी। तो इसीलिए किसको आप वरीयता देंगे, रेसिप्रोकल टीचिंग के बारे में आप बात करेंगे, क्योंकि उसके सारे ऑप्शन देखेंगे आप, उसके सारे अगर ऑप्शन देखेंगे तो उस ऑप्शन में क्या था, इसमें क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस तरीके से आप पूरा एम सी क्यू कर गए, जीन पे सॉरी Lev Vygotsky के सारे आपने क्या कर लिया, एम सी क्यू कर लिया। अब आपको बिल्कुल सबसे पहले आपने घबराना नहीं। निम्नलिखित सिद्धांत के संदर्भ में स्काफोल्डिंग की ओर संकेत करता है। एक स्काफोल्डिंग मतलब सहायता, अनुरूपित शिक्षण, पूर्व अधिगम, पुनरावृत्ति, सीखने में वयस्कों के द्वारा अस्थायी सहयोग। अस्थायी सहयोग क्यों भाई? अस्थायी सहयोग इसलिए क्योंकि हमेशा साइकिल पकड़ा रहेगा तो वो सीखेगा कब? अस्थायी, थोड़ी दूर पकड़ेगा फिर छोड़ देगा, अस्थायी है। ओके, अगला सवाल देख लेते हैं। डैश के अनुसार बच्चे के चिंतन के बारे में सामाजिक, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं बाबू, ये हो जाएगा सामाजिक प्रक्रिया संस्कृति प्रभाव पड़ता है किसके भाई, Lev Vygotsky. सामाजिक और सांस्कृतिक किसके द्वारा प्रभाव पड़ता है, Lev Vygotsky ने कहा था इस चीज को। चलिए अगला सवाल देख लीजिए। एक उचित प्रश्न सुझाव के द्वारा बच्ची को समझाया उस बिंदु से आगे ले जाया जा सकता है जिस पर वो अकेले पहुंच सकती है। अकेले वह अकेले पहुंच सकती है, उस बिंदु से आगे जिस पर वो अकेले नहीं पहुंच सकती, अकेले नहीं पहुंच, लेकिन उपरोक्त कथन दिखाता है, मतलब उस बिंदु तक लेके जाना जहां तक वो अकेले नहीं पहुंच सकती, उसको क्या कहेंगे भाई, उसको हम कहेंगे जेड पी डी। मतलब वो अकेले साइकिल चला नहीं पाएगी, लेकिन आपने थोड़ा सा पकड़ा और उसको छोड़ दिया, तो उस बिंदु तक ले जाना, ये बीच का क्षेत्र क्या कहलाएगा, समीपस्थ निकट विकास का क्षेत्र कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा भाई, जेड पी डी कहलाएगा। ओके, चलिए बहुत अच्छा। अगला सवाल, ये this is gonna be last one, right, ये आपका क्या है, लास्ट सवाल है। मौखिक संवाद में बच्चे अपने आप से अपने आप से करते हैं, उन्हें Lev Vygotsky क्या कहते हैं? जो खुद से बात करता है उसे क्या कहते हैं भाई, आह केंद्रितता नहीं कहेंगे हम, इसको क्या कहेंगे, प्राइवेट स्पीच कहेंगे, यानी कि निज वाक कहेंगे।
इसको क्या कहेंगे भाई, निज वाक कहेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आपने बहुत सारे प्रश्न देखे लेव वाइगोत्स्की के बारे में, ठीक है। और जब आप करके सीखेंगे ना तो ये ज़्यादा आपके लिए सहायक होता है। तो आपने लेव वाइगोत्स्की के बारे में देखा कि इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिए थे। अब सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत में इन्होंने क्या कहा था कि बच्चे जो है, यह सिद्धांत बताते हैं कि बच्चे अपने समाज से अंतःक्रिया करके सीखते हैं। ये आप जान चुके हैं ऑलरेडी क्वेश्चंस के द्वारा। कुछ और पॉइंट जो उन्होंने कहा था अब देख लेते हैं, आप सब के सब जान चुके हैं क्वेश्चंस के माध्यम से। पहला कि किसी बच्चे किसी विकास को सामाजिक परिस्थिति के संभव ही करते हैं, समाज में रह के ही सीखते हैं। बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सामूहिक प्रक्रिया मतलब peer learning, cooperative learning, collaborating learning, इसकी बात करते हैं जीन पियाजे, सॉरी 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 वाइगोत्स्की। सामाजिक अंतःक्रिया की बात करते हैं वाइगोत्स्की। वाइगोत्स्की कहते हैं कि यह एक सतत प्रक्रिया है और जीवन पर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास सामाजिक प्रक्रियाओं और जो सामाजिक अंतःक्रियाओं पर निर्भर करता है तथा सामाजिक के फलस्वरूप संज्ञानात्मक विकास होता है। मतलब समाज, कल्चर, समाज, भाषा के बारे में बात करी थी वाइगोत्स्की ने। ये सब आपने प्रश्न के माध्यम से देख लिया। आपने ये भी देख लिया था लैंग्वेज, कल्चर और समाज को, ठीक है। भाषा के बारे में इनके विचार क्या थे, लैंग्वेज के बारे में इनके विचार क्या थे वाइगोत्स्की के, कि इनके अनुसार भाषा और चिंतन शुरू में अलग अलग होते हैं लेकिन बाद में एक साथ हो जाते हैं। शुरू में अलग अलग होते हैं, वो सोच कुछ और रहता है, बोल कुछ और रहता है, लेकिन बाद में वो एक हो जाते हैं। वाइगोत्स्की ने कहा कि पहले भाषा आती है बाद में विचार आता है। पहले भाषा आती है बाद में विचार आता है। भाषा संज्ञानात्मक विकास को सुगम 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 बनाती है। हमारी जो भाषा है ना वो क्या करती है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट को और आसान बनाती है और अच्छा बनाती है और सुगम बना देती है। इन्होंने इस सारी चीज़ों के बारे में बात करी थी। फिर आपने देखा ये जेड पी डी के बारे में। जेड पी डी में जब हम स्काफ फोल्डिंग करते हैं तो बच्चा क्या करता है, और ज़्यादा सीख जाता है, और जो स्काफ फोल्डिंग कर रहा होता है उसको मोर नॉलेजेबल देन अदर कहते हैं, उसको एम के ओ कहते हैं, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। समीपस्थ देखा है आपने जेड पी डी, जिस क्षेत्र तक हम उसकी सहायता देते हैं वो जेड पी डी कहलाता है, और जो व्यक्ति सहायता देता है उसको हम एम के ओ कहते हैं, और सहायता देना, ये जो चीज़ हम सहायता दे रहे हैं उसको हम स्काफ फोल्डिंग कहते हैं। इसमें कोई समस्या नहीं। चलिए अब मोर नॉलेजेबल मतलब वह व्यक्ति जैसे माता पिता, शिक्षक, सहपाठी, जो उस उस क्षण उस व्यक्ति से ज़्यादा जानता हो, वो वयस्क कहलाएगा, एम के ओ कहलाएगा, मोर नॉलेजेबल अदर कहलाएगा, ठीक है, ये सारी चीज़ उसको कहलाती है। अब आइए भाषा के तीन रूप के बारे में आपने देख लिया। जब बच्चा दो साल की उम्र में होता है, जब लोगों के द्वारा सुनता है वो सामाजिक वॉक होता है। जब खुद से बात करता है प्राइवेट स्पीच या निज वॉक। जब खुद से बात करेगा लेकिन मन ही मन बात करेगा, मन ही मन मुस्काए और मन ही मन बोले, उसको क्या कहेंगे, इनर स्पीच, साइलेंट स्पीच कहते हैं, ठीक है। और कई बार इस ये खतरा भी हो जाता है, किसी को देख के तुम मुस्कुरा रहे हो तो भाई इनर स्पीच में प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो ये बच्चों के लिए ये बहुत बड़े लोग इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। और पांच पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे को किसके लिए प्रमोट करना चाहिए, किससे सबसे पहले देना चाहिए, तो cooperative learning, collaborative learning, assistive learning, reciprocal learning या पीयर लर्निंग। कोलैबोरेटिव और कोऑपरेटिव का मतलब लोगों के सहयोग से, मतलब सहयोगात्मक अधिगम। असिस्टिव का बात भी वही है, हेल्प करना, असिस्ट का मतलब होता है हेल्प करना। पीयर ट्यूटरिंग का मतलब होता है कि लोगों के साथ, मतलब बच्चे आपस में सीखे, बाकी रेसिप्रोकल टीचिंग, ठीक है।
तो इस तरीके से आपने सारे पॉइंट देख लिए। सबसे बड़ी बात यह है कि आपने साथ ही साथ क्वेश्चन भी कर लिया, साथ ही साथ सारे पॉइंट भी समझ में आ गए। तो ये आपका बहुत अच्छा तरीका था। मैं आशा करता हूँ ये चीज़ें समझ में आई होंगी, आसानी से आप एग्जाम में कर लेंगे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, मुझे दीजिए इजाज़त। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर पसंद आई होगी तो बस एक काम कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अन्य दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ, किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, सेल्फ स्टडी करिए। जय हिंद, जय भारत।